हेलो दोस्तों, नमस्ते। My universe tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। Radhe Radhe. My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा रहे होंगे, अपनी हीलिंग कर रहे होंगे, अपना सेल्फ रिस्पेक्ट कर रहे होंगे। आप सब स्वस्थ रहेंगे डियर, तो हम सब एक साथ साथ हम सब भी स्वस्थ और खुश रहेंगे। तो चलिए यहाँ देखना चाहती हूँ आपके पार्टनर की फीलिंग्स, उनकी करेंट सिचुएशन, उनका एक्शन आज दोपहर की। तो कलेक्टिव रीडिंग है डियर, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो यहाँ पे इंटेंशन सही रखना है और जितना आपसे रेजोनेट करता है उतना लेना है और बाकी को जाने देना है। पर खुद पर विश्वास करना है, खुद से भी प्यार करना है, है ना। तो चलिए देखती हूँ आज दोपहर की एनर्जी आपके पर्सन की क्या है, वो क्या फील कर रहे हैं। चलिए उससे पहले आप लोग की हीलिंग कर देनी चाहिए। बी पॉजिटिव, आंखें बंद कीजिए, अपने पर्सन के बारे में सोचिए, ठीक है, और लंबी सांस लीजिए, सांस को लीजिए और छोड़िए, आंखें बंद कीजिए और ध्यान दीजिए। बुद्धं शरणं गच्छामि। अच्युतं केशवं कृष्णदामोदरं रामनारायणं जानकीवल्लभम्। कौन कहते हैं भगवान आते नहीं, तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं। अच्युतं केशवं कृष्ण दामोदरं रामनारायणं जानकी वल्लभम्।
<clears throat> चलिए रिलैक्स हो जाइए, इंटेंशन सही रखिए, पॉजिटिव फील करें, खुद से भी प्यार करें, क्योंकि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अपने आप से प्यार करते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर ध्यान देते हैं, ठीक है। यहाँ पे यूनिवर्स कहना चाहते हैं, चाहे वो मेरे माध्यम से आपको गाइड कर रहे हैं, तो इस guidance को फॉलो कीजिएगा, क्योंकि डायरेक्ट गॉड नहीं आते हैं, एंजल्स नहीं आते हैं, और हम सबको माध्यम बनाते हैं ताकि आप लोग को लाइफ को चेंज कर पाओ, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा पाओ, सही डिसीजन आप ले पाओ और लाइफ में आप कुछ करना चाहो, अपने लाइफ में कुछ ग्रो करना भी चाहो, चाहे आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो या फिर अवेयरनेस की हो। तो जो मैं गाइड करती हूँ उनको फॉलो कीजिए, क्योंकि वो चाहते हैं, ये मैं सिर्फ बोल रही हूँ, उन्होंने मुझे माध्यम बनाया है आप सबके लिए, ठीक है। तो एक लाइक जरूर करें, ठीक है। लाइक यानी कि आपने ग्रेटिट्यूड शो किया, लाइक इसलिए आपने किया क्योंकि इस एनर्जी से आप जुड़ गए जहां आप अपने पार्टनर को फील करते हो, अपने पार्टनर की जानकारी लेते हो और उसके साथ आपको हीलिंग मिलती है। और myuniverse tarot या ray of peace69 जो भी दोनों चैनल है, उसके जो भी चैनल में जुड़े हो वो सब फैमिली का आप हिस्सा बन जाते हो। तो अपनी एनर्जी एक लाइक से जरूर देखें, अपने पार्टनर की एनर्जी को फील करें। और ये क्या होता है कि आपने जो सीखा, ज्ञान हुआ, आपने ग्रेटिट्यूड शो किया गॉड को, ठीक है। और मुझे भी नो डाउट शक करने की बात नहीं, मैं क्लियरिटी बोल रही हूँ, है ना। तो यहाँ पे शक नहीं करना। हाँ, ग्रेटिट्यूड देने से क्या होता है, एक लाइक करने से होता है कि मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है, है ना। और कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं किसी को चेंज कर रही हूँ, किसी को रास्ते दिखा रही हूँ, तो मुझे भी लाइफ में आगे बढ़ना है, मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ाना चाहिए। इसलिए एक लाइक जरूर करिए, my soul sister, my soul brothers, ठीक है। वीडियो के स्टार्ट में चलिए अब मैं गाइड <clears throat> के साथ साथ अब आपसे शुरुआत करती हूँ। गला थोड़ा आज भारी है, ठीक है, इग्नोर कीजिएगा। ओम चैंटिंग पीस और शांति बैलेंस के लिए, इंट्यूशन पावर स्ट्रॉन्ग करने के लिए, गॉड से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने के लिए, माइंड बॉडी सोल को पॉजिटिव और पॉजिटिव करने के लिए, हीलिंग करने के लिए, तो ये चीज़ आप जरूर करें, ठीक है। सही चीज़ की परख हो, इंट्यूशन पावर स्ट्रांग होता है। वन मिनट डियर। तो ओम चैंटिंग जरूर करें या ओम नमः शिवाय का जाप करें। जय महाकाल, हर हर महादेव। चलिए अब स्वास्तिक की बात करती हूँ। सुख और शांति समृद्धि के लिए, ठीक है, तरक्की के लिए, बरकत के लिए। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि आपके मन में भी कोई तरह का डर है, अहंकार है, उसको let go करने के लिए, खुद के फैमिली को, अपने आप को, अपने घर को प्रोटेक्शन देने के लिए स्वास्तिक जरूर बनाएं। ओम और स्वास्तिक मेन डोर पे जरूर लगाएं, ठीक है। चलिए देखती हूँ। कृष्ण गोविंद, राधा रानी, ऑल आर के दिव्य शक्ति, जय माँ काली शेरा वाली, जय बाबा बजरंग बली, जय शनिदेव, जय महाकाल, जय माँ गंगे, हर हर गंगे। ऑल आर के दिव्य शक्ति गाइड करें, कृष्ण गाइड करें। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः।
चलिए अब आपकी पर्सन की एनर्जी <clears throat> देखती हूँ। यहाँ पे जो एनर्जी आ रही है टू ऑफ कप्स और यहाँ पे टू ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। मैं साइन भी पहले बता देती हूँ। और यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स, तो यहाँ पे आ गया आपके लिए साइन। यहाँ पे जो है पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो यानी मीन, कर्क और वृश्चिक, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई, तुला, कुंभ और मिथुन, कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो, मकर, वृषभ और कन्या। ये यहाँ पे स्ट्रांग मुझे साइन दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आगे मैं फिर और देखूँगी, कार्ड से भी निकालूँगी। तो बाबू किसने किससे फाइटिंग की है पहले ये बताओ। वॉन्ड्स भी है, फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो यहाँ पे एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस यानी मिस सिंह, मेष, सिंह और धनु, यहाँ पे किसी ने किसी से फाइटिंग की है। हम्म, यहाँ किसी ने कुछ तो प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए हैं, कुछ लोगों में फाइटिंग तो हुई है, क्योंकि हो सकता है कि आप अपने पार्टनर पर डाउट कर रहे, शक कर रहे, वो आपको कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपके मन में व्याकुलता, परेशानी और कुछ व्यूअर्स आपसे, आपके पर्सन से फाइटिंग भी यहाँ हुई है। कुछ लोग अवेयर भी रहेंगे, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आप अवेयर रहेंगे क्योंकि कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके तरफ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, ट्रैवलिंग की एनर्जी है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, इनका दिल पूरी तरह निचोड़ा हुआ है, दर्द में है, पेन में है, आपको मनाना चाह रहे हैं इस वक्त, ठीक है। ये पर्सन इस वक्त आपको मनाना चाह रहे हैं। भैया किससे फाइटिंग हुई, कौन यहाँ इग्नोर कर रहा है अपने पार्टनर को, कौन अपने पार्टनर को यहाँ पे इग्नोर कर रहा है? या आपने, हो सकता है कि आप मन बना रहे हो कि वो आए और आप फाइट करो, या फिर आपकी फाइटिंग हो ही, या फिर आप अवेयर रहे, फाइटिंग से बचना है बाबू, ठीक है। देखिए कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर की फैमिली है, बच्चे हैं, और आपके साथ कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर के लाइफ में जो प्रॉब्लम्स चल रही है उनके लाइफ में भी <clears throat> किसी प्रकार का टावर आया है और फाइटिंग वगैरह चल रहे हैं। हो सकता है आपके पार्टनर मैरिड भी, उनके फैमिली है, बच्चे हैं, उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। लेकिन आप क्यों नहीं समझ रहे हो, ऐसा वो कह रहे हैं। आप बिल्कुल उनके लिए खास हो, ठीक है। यहाँ पे आपको कहना चाहते हैं, देखिए मैं गाने के थ्रू भी थोड़ा आपको समझा रही कौन सा गाना आ रहा है, चैनलिंग। कोई यहाँ अपने पार्टनर को इग्नोर कर रहा है, टेंशन नहीं दे रहा, वो बहुत दुखी है व्यूअर्स, वो रो भी रहे हैं, आइसोलेशन की एनर्जी है, ये रो रहे हैं। ये कहना चाहते हैं दिल की आवाज भी सुन, मेरे फसाने पर न जा, मेरी नजरों की तरफ देख जमाने पर ना जा। क्यों आप किसी के बारे में सोच रहे हो, आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं व्यूअर्स।
ये गाना है ना, आप हो सकता है थर्ड पार्टी को लेकर कंपेरिजन कंपैरिजन उनको छोड़ने बोल रहे हो, आप कमिटमेंट मांग रहे हो, आप उनके साथ रहना चाहते हो तो आपके पर्सन आपको मनाना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं, ठीक है? ये है ना गाना, दिल की आवाज़ भी सुन मेरे फसाने पे ना जा, मेरी नज़रों की तरफ़ देख, जमाने पे न जा, दिल की आवाज़ भी सुन, मैं हकीकत हूँ, एक रोज दिखाऊँगा तुझे। और हाँ एक, मैं हकीकत हूँ, मैं एक रोज दिखाऊँगा तुझे। वक्त इंसान पे ऐसा भी कभी आता है, राह में छोड़ कर साया भी चला जाता है। तो क्या बात है व्यूअर्स, इतने दर्द में आपके पार्टनर क्यों हैं? कह रहे हैं आपसे, वक्त इंसान पे ऐसा भी कभी आता है, राह में छोड़ के साया भी चला जाता है। इश्क मासूम है इल्ज़ाम लगाने पे ना जा, मेरी नज़रों की तरफ़ देख, जमाने पे ना जा, दिल की आवाज़ भी सुन। एक नज़र देख ले, जीने की इजाज़त दे दे, रूठने वाली वो पहली सी मोहब्बत दे दे। क्या भी वर्जी, क्यों आप अपने पर्सन को इतना तरपा रहे हो? ये तरप रहे, ये रो रहे हैं, इनके मन में इतनी बेचैनी, इतनी तरप है आपके लिए, क्या बात है। तो कहीं ना कहीं ये गाना ये बता रहा है कि कोई रूठा है, आपके पार्टनर तरप रहे हैं, आप उनको मौका नहीं दे रहे हो, या मौका दिए हो तो कहीं ना कहीं फाइट किए हो, लेकिन आपके पर्सन कहना चाहते हैं क्यों किसी के बात पे जाते हो, क्यों जमाने पे जाते हो, क्यों थर्ड पार्टी पे जाते हो, आप उनके लिए खास हो। एक क्या, एक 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 दिन कुछ गाना है व्यूअर्स, एक दिन हम्म, मैं हकीकत हूँ, एक रोज दिखाऊँगा तुझे, बेगुनाही, बेगुनाही की कुछ दाग दिल पे नहीं मिटते हैं, मिटाने पे ना जा। मतलब चाहते हैं कि अगर आप कोई शक कर रहे हो, डाउट कर रहे हो, दाग लगा रहे हो उन पर, तो प्लीज समय आने पर आपको क्लियरिटी दे देंगे, टेंशन मत लीजिए, लेकिन उनको मौका दीजिए। बाबा रे बाबा, यहाँ पे आपके पार्टनर आ रहे व्यूअर्स, कंफ्यूज हैं आपके विचार। यहाँ पे इंग और यांग की एनर्जी आई है, ठीक है, यहाँ पे रीयूनियन और यहाँ पे दिखाई दे रहा है रीयूनियन के साइन यिंग और यांग की एनर्जी है। तो यहाँ पे आप लोग सोलमेट जर्नी में दिखाई दे रहे हो, लेकिन ये कंफ्यूजन है आपके विचार से, ठीक है। आपसे मिलने आ रहे हैं व्यूअर्स, ठीक है, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपको समझा सकते हैं, समझाना चाहते हैं। देखिए ये पर्सन ये गाने के थ्रू इनके मन में कितनी तरफ, कितनी बेचैनी है।
उनको क्यों इल्ज़ाम लगा रहे हो? क्यों उन पे डाउट कर रहे हो? क्यों इनको नहीं समझ पा रहे हो? देखिए यहाँ व्यूअर्स आप, आपको इस रिश्ते को डिवाइन ने चुना है क्योंकि इंग और यंग की यहाँ पे एनर्जी आई है। तो आप लोग का कनेक्शन है जो पास्ट लाइफ कनेक्शन है, भले कुछ वक्त लगता है, फाइटिंग झगड़े सब कुछ होता है, बट एक दूसरे से जुदा कोई नहीं हो पाता है। फाइटिंग झगड़े, इग्नोर करना, कंफ्यूज रहना, ये सब, ये जो आपके रिलेशनशिप का जो आप लोग का स्ट्रॉन्ग जो बॉन्ड है उसके बीच में ये सब आते हैं। और ये कौन करता है? ये डिवाइन, क्योंकि आप दोनों एक हो। क्योंकि एक इंसान को मेच्योर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो वो आप तो दिल से बात करते हो, इमोशनल होते हो, बट उनके ईगो से क्या होता है ना, उनका जो एनर्जी होता है ना इनमेच्योर होता है, क्योंकि वो दिमाग से बात करते हैं। जो दिल से रिश्ता निभाते हैं वो रिश्ता आगे चलता है, पनपता है और ग्रोथ करता है। तो दिमाग से जो भी पर्सन चलता है वो मतलब होता है ना, स्लोली स्लोली काम करता है या करती है, ठीक है, जो भी हो। लेकिन कुछ भी वर्ष यहाँ पे आप देखिए, आपके पर्सन कहना चाहते हैं कि वो आपके चेहरे पे नहीं, आपकी दिल की, आपकी सोल से वो प्यार करते हैं, क्योंकि आप अंदर से बहुत खूबसूरत हो, आप उन लोगों से अलग हो, ये आपसे कहना चाहते हैं। और ये कहना चाहते हैं कि आप जब उन लोगों से अलग हो तो इनको क्यों नहीं समझ रहे हो। कुछ परिस्थिति में ये फंसे हैं, आपको मनाना चाहते हैं, आपको समझाना चाहते हैं। कुछ के पार्टनर यहाँ कमिटेड भी हैं, डियर, मैरिड भी हैं कुछ लोग, और कुछ लोग हो सकता है वो सिंगल भी हैं, बट उनके लाइफ में कोई ऑप्शन हो जो उन्हें कंट्रोल कर रही है, मैनिपुलेट कर रही है। अगर आप जिससे डील कर रहे हो व्यूअर्स, जो भी आप व्यूअर्स देख रहे हैं, अगर इन्होंने आपके साथ कुछ ऐसा वैसा किया है तो ये पर्सन के बारे में मैं बता रही हूँ कि इस वक्त वो बहुत दर्द में है, बहुत पेन में है। इन्होंने आपके साथ गलत अगर किया, धोखा दिया, तो दर्द दिया है, तो इस वक्त आपके पार्टनर जो भी हैं जिनके बारे में आप सोच रहे हो, वो आपके बारे में काफी सोच रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि आपके साथ गलत हुआ है, ठीक है, आपके साथ वो न्याय करेंगे। उनको पनिशमेंट मिल रहा है व्यूअर्स, वो रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, एंजाइटी हो रही है, ये रात भर सो नहीं पा रहे हैं।
उन्होंने आपको तकलीफ़ दी है, समझ पा रही हूँ, बट वो तकलीफ़ में है, इसलिए कि आप उन्हें नहीं समझ पा रहे हो। इस वक्त उनके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा वीवर जी। काम को लेकर, पैसे को लेकर बुरी परिस्थिति को ये फेस करते हुए नज़र आ रहे हैं। गॉड से हेल्प मांग रहे हैं, आपसे मिलना चाहते हैं। चारों तरफ़ से उथल पुथल है, ब्लॉकेज ही ब्लॉकेज है। आज इनको समझ में तो आ रहा है, आप क्यों नहीं समझ रहे हो? आपके पर्सन ये कहना चाहते हैं। चाहे लाइफ में कितना भी कोई दोस्त क्यों ना आ जाए, ये क्यों इतना फ्लर्टिंग ना कर लें। आप उनके लिए अलग हो, आप उनकी खुशियाँ हो, ऐसा वो फील कर रही आइसोलेशन की एनर्जी, ये रो रहे हैं, घबरा रहे हैं, तड़प रहे हैं, अब किसी भी हाल में ये आपकी तरफ़ बढ़ना चाह रहे हैं, यू टर्न लेने की एनर्जी है। आपके साथ उन्होंने अगर नाइंसाफी की है तो ये इनके अंदर का जो सोल है ना, वो टूट रहा है, तड़प रहा है। उन्हें एक मौका दीजिए। क्यों इन पर इल्ज़ाम लगाते हो? क्यों इन पर, क्यों इन पर डाउट करते हो? आपको इस इंसान पे भरोसा नहीं? आपके पर्सन ये कहना चाहते क्या उन पर भरोसा नहीं? लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा आपकी तरफ़ अट्रैक्ट हो रहे हैं, प्यार, इमोशंस, अट्रैक्शन, कॉल मैसेज की एनर्जी यहाँ दिखाई दे रही है। आप उनकी खुशियाँ हो, प्यार हो, और आपने वो खुशियाँ, वो प्यार दिया, ये ना महसूस हुआ है। अगर जिन्होंने आपको तकलीफ़ दी है, आपको पीछे छोड़ा है, अब ये पर्सन आपकी तरफ़ यू टर्न लेना चाहते हैं। इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके बारे में सोच रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आपके साथ गलत हुआ है, बहुत ज़्यादा गलत हुआ है, उनको पनिशमेंट मिल रहा है, पनिशमेंट मिल रहा है कि ये मेंटली स्ट्रेस ले रहे हैं और रो भी रहे हैं, आइसोलेशन की एनर्जी, लेकिन इनके आँसू को कोई नहीं देख रहा क्योंकि ये अंदर से रो रहे हैं, ये अंदर से रो रहे हैं बाबू। लेकिन हाँ, यहाँ पे यिंग और यंग की एनर्जी है, तो यहाँ पे ये ज़रूर दिखाई दे रहा है कि आप लोग का एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है। अगर ये एनर्जी आपसे मैच हो रही है व्यूअर्स, जो मैं बोल रही हूँ, तो ये स्पिरिचुअल कनेक्शन का है, सोलमेट का है, ट्विन का है, ठीक है। अगर ये एनर्जी आपसे मैच हो रही है, ठीक है, जो मैं बोल रही हूँ, ये अगर एनर्जी मैच हो रही है तो ये आपका जर्नी है सोलमेट का या ट्विन जर्नी का, यानी कि आप लोग का पास्ट लाइफ कनेक्शन है, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ठीक है, जो इस एनर्जी में है। आप उन्हें पहचानने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हो?
आपको लगता है ये फ्लर्टिंग नेचर का है, इसके लाइफ में ऑप्शन है, इसके लाइफ में थर्ड पार्टी जो मुझे टाइम नहीं देता, मैं मुझे टाइम नहीं देती, ऑन ऑफ करता है या करती है। अभी वो सोचना चाहते हैं आपके पर्सन, अभी ये आपके बारे में सोचना चाहते हैं, आपको लेकर पैशनेट और अट्रैक्शन भी महसूस कर रहे हैं। ये आपसे बात करना चाहते हैं और क्लियरिटी भी देंगे, लेकिन आप उन्हें मौका दो। लेकिन कुछ व्यूअर्स आप अपनी, हो सकता है कि आपके अंदर थोड़ा सा गुस्सा, ईगो आया है, ठीक है, हो सकता है आत्मसम्मान भी जागा है आपका, ठीक है, कि नहीं मुझ मेरे साथ जस्टिस करो, मुझे कमिटमेंट चाहिए, मैरिज चाहिए, तभी मैं आगे बढ़ पाऊंगा या बढ़ पाऊंगी। कुछ व्यूअर्स आपने ऐसा किया आपका, देखिए व्यूअर्स यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर और आपके रिलेशनशिप को डिवाइन नहीं चुना है और कुछ सच्चाई लाने के लिए ही भी चुना है। आप दोनों के रिश्ते की सच्चाई लाने के लिए ही चुना है आपके, आपको, आपके पर्सन को। हाँ, ये बोला जाए कि थोड़ा सा मेच्योरिटी से काम नहीं करते हैं, इनमेच्योर एनर्जी रहती है, दिखावा बहुत करते हैं, ये फ्लर्ट भी करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कहना चाहते हैं क्योंकि आपका जो कनेक्शन है वो डिवाइनली गाइडेड है, है ना, तो आपको ये अलग रूप में देखते हैं, ये आपके लिए अलग महसूस करते हैं। लेकिन तुम्हें एहसास करना होगा कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूं, मुझे मौका चाहिए, मुझे एक मौका चाहिए। मिलेंगे, क्लियरिटी करेंगे। हाँ, सॉरी फील कर रहे हैं कि हाँ हमसे गलती हुई है, इमोशनल बहुत ज्यादा हो रहे हैं व्यूअर्स, बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो रहे हैं, इमोशन ज्यादा फील हो रहा है, लेकिन आइसोलेशन यानी कि घुट रहे हैं, रो रहे हैं, बट अब सो नहीं पा रहा हूं, सिर्फ तुम्हें एहसास कर रहा हूं। ट्रैवल कर रहे हैं या ट्रैवल आप लोग के पार्टनर कर कर आपकी तरफ आ रहे हैं, या फिर वो हो सकता है कि वो कहे कि आप आओ, ये भी हो सकता है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप दिखाई दे रहा है। टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, आपको समझाना चाहते हैं, लेकिन इस गाने में बहुत दर्द है पूरा, या फिर आप डाउट करते हो, शक करते हो, ठीक है, जिसे ये काफी सोच रहे हैं और ये सोचकर स्ट्रेस ले रहे हैं, इनका काम नहीं बन रहा डियर। भले ही इनके लाइफ में बहुत दोस्त आए हैं और गए हैं, नो डाउट लोगों के साथ इन्होंने घुला मिला बात किया, लेकिन इनका दिल टूटा है, हर लोगों ने इनका दिल तोड़ा है। और सही बात पूछे डियर, तो आज इस पर्सन पे जैसा इनको कर्मा फेस करना पड़ रहा है, इस पर्सन को, इस पर्सन के ऊपर किसी का विश्वास भी नहीं होता। ये पर्सन जो भी है ये मास्टरमाइंड है, ठीक है, फितरत इनकी है, बातें छुपाते हैं, झूठ बोलते हैं। इन्होंने आपको तकलीफ दी, आपने तकलीफ सही, ठीक है, आपने बहुत कॉम्प्रोमाइज किया, आपने अपने ऊपर काम किया, लेकिन आप भी तो नहीं सोते हो, आप भी तो उनके लिए रोते हो।
हो सकता है कुछ वर्ष आपके लाइफ में कोई आपको पसंद भी करता है, कोई ऑप्शन भी है, लेकिन आप उन्हें छोड़कर इस पर्सन के लिए ही दिल जान निसार करते हो। लेकिन थोड़ा इन्हें समझना होगा जो अभी इस वक्त समझते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि इन्हें आपसे मिलना है हर हाल में। लेकिन मुझे समझो, मैं हकीकत हूं और मैं एक रोज दिखाऊंगा तुझे। ये बे बेगुनाह है, ठीक है, आप इन पे डाउट ना करें। आपसे भागने की शुरुआत की इन्होंने की, आपसे दूर जाने की शुरुआत इन्होंने की, लोगों के सामने सच्चाई छुपाई आपके पार्टनर ने की, आपको पूरे समाज, सोसाइटी, फैमिली के सामने एक्सेप्ट नहीं किया। हो सकता है कि आपको घर से भी इन्होंने निकाला, ठीक है, हस्बैंड वाइफ हो तो, लेकिन इस सच्चाई का सामना नहीं करते थे आपके पर्सन, लेकिन इनके मन में है अभी इस वक्त की कुछ सच्चाई सामने लानी होगी। ये दूर भाग रहे थे, डिस्टेंस मेंटेन कर रहे थे, लेकिन उनको एहसास है कि आप उनकी काउंटर पार्ट हो, आप उनकी सोलमेट हो। अब इन्हें सबक मिल रहा है, क्योंकि कुछ व्यूअर्स आप उन्हें भाव नहीं दे रहे हो, लेकिन आपके अंदर तरफ है व्यूअर्स, आप इनको चाहते हो, प्यार करते हो, चाहे कुछ भी हो, आप इनको बहुत चाहते हो। शायद उनको वो आपको हिंट दे रहे हैं, ठीक है, आप उन, हो सकता है वो आपको किसी तरह का हिंट दे रहे हैं और आपका इंटेंशन उनके तरफ सही नहीं जा रहा, आप उन्हें अटेंशन नहीं दे रहे हो, तो इनके मन में घबराहट भी, इमोशंस होते हुए दबा रहे हैं और ये आइसोलेशन की एनर्जी में, जबकि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो रही है आपको उनके लाइफ में। दिमाग से बहुत ज्यादा सोच रहे हैं, क्योंकि इसलिए इनको हेडेक भी हो रहा है, मेंटल स्ट्रेस भी हो रहा है। ये अभी दिल इनका तरफ रहा है, इमोशंस है इनके अंदर, एहसास हो रहा है, बट अभी भी इनके दिमाग में जो कि ये स्ट्रेस ले रहे हैं। आज अभी इसी वक्त कुछ हो ना हो, मैं तुम्हारे पास आ रहा हूं, इस तरह की तरफ है इनके अंदर, घबराहट और बेचैनी है। जैसे लग रहा है ना डियर कि इनको सब छोड़ छाड़ कर चला गया, इनके लाइफ में कोई है ही नहीं, आज इतना खालीपन है। आपको दर्द दिया, धोखा दिया, पेन दिया, इन्होंने आपसे दुनिया बनाई, तो आज इस, इनको पनिशमेंट मिल रहा है। अभी आपके लिए तड़प रहे, घबरा रहे हैं। तो ये <clears throat> बहुत व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके साथ फैमिली बनाएंगे, इनको मौका दीजिए। मैं हकीकत हूं, एक रोज दिखाऊंगा तुझे। तो ये कहना चाहते हैं कि तुम्हारे साथ ही मुझे फ्यूचर देखना है, आगे फैमिली घर देखना है, इस वक्त मुझे मौका चाहिए, एक नई शुरुआत चाहिए।
तो देखिए इनको मौका दीजिए। <clears throat> गला है ना थोड़ा सा <clears throat> इग्नोर कीजिएगा बाबू, है ना। तो इनको मौका दीजिए, ये तड़प रहे हैं, रो रहे हैं और यू टर्न ले भी रहे हैं, नहीं तो ये आपको बुलाएँगे, क्योंकि इन्होंने आपको बहुत कोशिश की मनाने का, टैक्स कॉल मैसेज अनब्लॉक भी किया या आपने अनब्लॉक किया, जैसे भी हो इन्होंने कोशिश की है, शायद आप उनके इशारे को नहीं समझ रहे हो और इन्हें anxiety, depression, over thinking, mental stress बढ़ रहा है क्योंकि इनको पनिशमेंट मिल रहा है। उन्हें लग रहा है कि आप इनको पनिशमेंट दे रहे हो, इनको सजा दे रहे हो। जो भी हो ये गॉड की प्लानिंग है, ठीक है। और ये आपको अपनी खुशियाँ मानते हैं, अपनी लाइफ, अपनी ज़िंदगी मानते हैं, लेकिन इनकी इच्छा है कि वो आपसे मिलकर बैठकर आपके साथ कुछ बातें शेयर करेंगे, ठीक है, क्लियरिटी देंगे। लेकिन यहाँ पे बाबू थोड़ा सा बी पॉजिटिव, बी स्ट्रांग, <clears throat> ठीक है। यहाँ लेटेस्ट की बात की जाए तो के और यहाँ पे नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, एट नंबर, ठीक है, eight number, twelve, ten, seven, eleven, one, two, three, ये मुझे स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। और वो माफ़ी मांगना चाह रहे हैं आपसे, भाई माफ़ी दे दो मुझे, मिल लो भैया, मुझसे मिल लो, काफ़ी सोच रहे हैं। हम्म, तो यहाँ पे K C A T V U L X N F D B X M N, ये मुझे यहाँ पे लेटर्स दिखाई दे रहे हैं व्यूअर्स, ठीक है। यहाँ पे आपके पार्टनर के लेटर्स दिखाई दे रहे हैं। मैं यहाँ से भी देख लेती हूँ, आपके साथ फैमिली तो बनाना चाहते हैं, स्पाई कर रहे हैं, लेकिन आप उनके फीलिंग्स को नहीं समझ रहे हो, तो समझने की कोशिश करो, ऐसा वो कहना चाहते हैं, ठीक है। वक्त इंसान पे ऐसा भी कभी आता है, बाबा रे बाबा, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं। आपके साथ फैमिली भी बनाएँगे, लेकिन उनसे मिल लीजिए, उनको मौका दीजिए, वो आपसे मिलना चाह रहे हैं, तड़पना चाह रहे हैं। मैं हकीकत हूँ, एक रोज बताऊँगा तुझे। क्यों उन पे डाउट कर रहे हो, ऐसा वो फील कर रहे हैं। लीजिए कार्ड आ गया, रीयूनियन सेलिब्रेशन। कैसे आपसे, आपसे दूर जा सकते हैं, आ रहे हैं वो, मनाकर ही छोड़ेंगे आपको, ठीक है। आपके पर्सन आपको मनाकर ही छोड़ेंगे। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, Aries, Leo and Sagittarius, मेष सिंह और धनु राशि, रीयूनियन सेलिब्रेशन की एनर्जी आ गई व्यूअर जी, ठीक है।
देखिए, किसी सिचुएशन में चाहे थर्ड पार्टी हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, दुखी हैं, उदास हैं, भैया आप तो आप हो, क्या बात है, आपसे वो मैरिज करेंगे और आप उनके लिए परफेक्ट हो, और रिश्ते में सक्सेस भी होगा और रीयूनियन भी होगी। द लवर्स, अब the devil, reunion, the lovers, the devil, attraction, प्यार और पैशनेट एनर्जी, ठीक है। मैं स्टक है, परेशान है, वो कहना चाहते अभी जिस रिश्ते में या कोई लाइफ में ऑब्स्टिकल है, परेशानियां हैं, चाहे वो फैमिली हो, पेरेंट्स हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, तो ये चीज़ में अभी आपके पर्सन बंधे हुए हैं, लेकिन ये कहना चाहते हैं, रीयूनियन चाह रहे हैं, मिलना चाह रहे हैं, वो आपसे मैरिज करेंगे। आप जितने अच्छे हो, शायद आप कितने अच्छे हो वो काउंट नहीं किया जा सकता, लेकिन आप बहुत अच्छे हो और ये आपसे मैरिज भी करेंगे और आप उनके लिए सही और ट्रू पार्टनर हो, ठीक है। लाइफ पार्टनर आप परफेक्ट हो, चाहे वो जहां भी हो, जैसे भी हो, आप बहुत अच्छे हो, ठीक है। आपकी तारीफ कर रहे हैं, ये एक्शन लेना चाहते हैं और रीयूनियन, तो दो कार्ड्स रीयूनियन क्या है, इलेवन इलेवन की एनर्जी है, रीयूनियन के चांसेस स्ट्रांग है। यहाँ पे फोर नंबर इंपॉर्टेंट है और सिक्स नंबर भी यहाँ इंपॉर्टेंट आया है व्यूअर्स, एट नंबर भी इंपॉर्टेंट आया है, ठीक है। <clears throat> सिक्स फोर नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वन नंबर इंपॉर्टेंट है और वो आ रहे हैं, ठीक है। रीयूनियन होने वाली है, तो मैनिफेस्टेशन करें, अपनी हीलिंग करें ताकि आपके पर्सन आपकी तरफ आपसे बात करें और आपको क्लियर कट भी सुनाए कि वो क्या चाहते हैं, है ना। लेकिन ये काफी सोचते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन यहाँ फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ये रियूनियन, सेलिब्रेशन और कमिटमेंट की। कमिटमेंट तो देंगे, बट इस वक्त ये चाह रहे हैं कि आपसे रियूनियन में आए, आपसे बातचीत करें, सेलिब्रेट करें, टाइम स्पेंड करें, क्योंकि ये है ट्विन फ्लेम जर्नी की एनर्जी, ठीक है। ये है ट्विन फ्लेम जर्नी की एनर्जी और ये है <clears throat> सोलमेट की एनर्जी। तो हर हाल में देखिए डिवाइन सोल हो, डिवाइनली गाइडेड हो, आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन है, इस जन्मों से नहीं कई जन्मों से, तो अपने काउंटर पार्ट को कैसे भूल सकते हैं। बहुत प्यार, चाहत और अट्रैक्शन महसूस कर रहे हैं, तो रीयूनियन के चांसेस स्ट्रांग है, हाँ, लेकिन आगे के लिए सोच रहे हैं, लेकिन आपको कह नहीं पा रहे, लेकिन आप जब मिलोगे तो ये आपको समझा सकते हैं, ठीक है। तो ये है आज दोपहर की एनर्जी आपके पार्टनर की। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं dear. God bless you and thank you.